श्टॉक मार्केट में विदाउट नॉलेज आर्थिक परिशिती सुदारने के लिए आओगे तो आपका मानसिक स्थिती भी बिगड सकता है ठीके तो विदाउट नॉलेज विदाउट सेटप कभी भी ट्रेडिंग मत करना अब बॉड्रिंग फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपने यूट्यूब चानल में तो आज डेट है 29 अगर्ष देखा जाए तो ट्यूजडे के दिन फिन निप्टी में ट्रेडिंग करना चाहिए अतरब यसा कुछ रूल नहीं है कि ट्रेडिंग करना चाहिए लेकिन में ट् नेरो प्योड्स नेरो सिप्प्यार होते तो मार्केट एक दिशा में एक डिरेक्षण में भागने के ज़्यादा चैनसे होते लेकिन मार्केट अभी ओपन हो रहा है ग्याप और वहां पर एक चोटा मोटा रजिस्टेंस लेवल है रजिस्टेंस मतलब ट्रेंड लाइन है आपने देखा होगा मैं आईसे ट्रेंड लाइन्स ब्लाइनस आईसे होती है मैं चार्ट पर आपको दिखा हूंगा कहां पर में बात कर रहा हूं तो एक बार अगर वह लेवल निकाल दिया तो मैं बाइस सैड के लिए जाओंगा नहीं तो फिर से मार्केट रेंज में भी सब को भगाएगा लेकिन दोनों साइड के प्रेडिक्शन है रियक्शन देखते है मार्केट क्या देता है उसके हिसाब से मेरा ट्रेड रहेगा ठीक है रिस्क मैनेजमेंट आपको पता है 20-25 रुपे का रिस्क लेकर में ट्रेडिंग करूंगा 1000-2000 कॉंटिडी जितना स्ट रिस्क मैनेजमेंट में में ज्यादा फोकस नहीं देता मेरा दिमाग में इतना रहता है कि आज 25,000 रुपे चला गया तो मुझे बुरा नहीं लगेगा ठीक है यह मार्केट में घुसता हूं तो अभी देखते है चारपाश मिनिट बाकी है मार्केट अभी ओपन हो गया मतल मेरा जो ट्रेट है अभी चार्ट पर आपको आपके साथ डिस्कस करता हूं ठीक है चैनल पर नहीं हो तो वीडियो थोड़ा लास तक जरूर देखना चलो ओके तो यह कुछ मेरा आज का अनलेसिस से निप्टी का मैंने इतीन चार लेवल करके रखे आपको थोड़ा उसका कहां पर तो आप देख सकते हो तीगे इह लेवल्स आपके भी चार्ट पर ट्रॉक रोख और आपको समझ भायाएगा लेवल्स कहां से हैं तो देखते है अभी मार्केट कितना एक डो मिनिट बच्चा हुआ है में बाद में आपके साथ करता हूं कि मेरा प्लैन क्या रहेग तो मतलब दीन के जो first दो candles होते हैं एक दो candles उधर ही मुझे समझ में आता है कि मतलब समझ में आता है मतलब 10 में से 10 बार सही नहीं आता हूं मैं लेकिन थोड़ा बहुत idea आजाता है कि इसे जाना कहां पर तो मैं हमेशा आपको यही recommend करूँगा दीन का जो first candle होता है नहीं तो first candle का अगर 50% निकाल देगा तो उल्टा प्लैन करूँगा अभी यहां पर यह जोन में कुछ planning नहीं कि अगर first candle का low break करता है ना तो नीचे जादा जगा नहीं कि थोड़ा रुख जाओ यहां पर अपना कहां गया central pivot range ठीक है यहां पर देखो यहां कितना आएगा एक 20 points से आएगा इतना मज़ा ने आएगा तो इससे आचा में थोड़ा वेट करता हूं यह थोड़ा निकाल ले दो अभी यहां पर मुझे मेरा setup यहां पर कुछ करने ने देगा ओके प्लान तो सेल साइड का हिता लेकिन problem क्या हो रहा है देखो अगर मैंने यहां कितर भी पूट्स लिया तो इसका मानना यह है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मार्केट ऐसा टारेक्ली नीचे जाएगा ठीक ऐसा तो नहीं होता आपको भी पता है मार्केट का मुवमेंट आपको पता है यह है इधर-इधर कुछ तो करेगा बाद में नीचे भी आ सकता है उपर भी जा सकता है लेकिन कररंटली मैं इस जगा पर इसलिए पूट्स ने ले रहा हूं क्योंकि अगर मैंने पूट्स लिया तो मुझे ऐसा लग सकता है कि मार्क क्लोज होने के लिए चार मिनिट बचे उसके बाद में डिसीजन लोंगा ठीक है मार्केट पता नहीं आज कंप्यूट क्यों कर रहे क्योंकि नेरो रेंज नेरो प्योट जब होती ना वो ट्रेंडिंग में जाना चाहिए लेकिन मैं यह भी अगरी करता हूं कि क्या है अभी मैं इसमें गुश गया हूं कि तो थोड़ा डिसकस करता हूं मैं दोको मुझे परस्चनली यह दोड़ा आज गडबड लग रहा रहा है क्यों गडबड लग रहा है पता नहीं कि यह रेंज माट का हुआ है ना इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे ठीक है लेकिन ज अगर यहां पर देखें तो आपना आपको पता है इसे क्या बोलते है ठीक है पीपोर प्योट्स और फोर और वन लेकिन स्टॉप लॉस प्योट की नीचे टारगेट मुझे लगता है मैं थोड़े ज्यादा एक्सपेट कर रहा हूं आज क्यों एक्सपेट कर रहा हूं क्योंकि अपना जो निप्टी का यह है अपना प्योट से वह नैरो है यहां पर कल जैसा एक चिंटू मिंटू रेजिस्टन्स ह देखते हैं क्या होता है आरवन के असपास अगर मैं एक्जिट करूंगा तो कुछ नहीं मिलेगा यहां तक वेट करूंगा वह नेस्टू थ्री मिलेगा लेकिन और एक छोटा सा प्रॉब्लेम है यह ना यह यह वाले यह लोग यह मार्केट को थोड़ा रोख सकते हैं ठीक मुझे थोड़ा डाउटफुल लग रहा है आज काडी लगता है हीट होने लगता है देखते हैं क्या होता है मैं आपको बाद में अपडेट दे दूँगा तो जिसका डर था जो थोड़ा बहुत डाउटफुल था वो गया है यहां ठीक है प्रदा एनलिसिस करते हैं कैसे सबसे पहले डेली जैसे मैं बोलता हूँ आउटकम देखो तो आज का भी आउटकम देखो तो यह कुछ आउटकम है लेकिन यह सब कुछ लिमिट में ठीक है ऐसा नहीं कि लॉस हुआ है तो पिछले दिन का प्रॉपिट चाल गाए एक दो दिन का प्रॉपिट चाल लागा इसा नहीं है जो मैं प्लान करका यह था मॉर्निंग में उप्लान के हिसाब से सब कुछ सही जा रहा है लेकिन अभी क्या करते है रुप जाओ थोड़ा अनेलिसिस करते है अच्छा वास्टाप लोस लगाया था ठीक है यहां पर आते सबसे पहले मैंने प्लान बनाया था कि यह रेंज में ट्रेडिंग नहीं करूँगा ठीक है तो मेरा मिश्टेक नंबर वन क्या हुआ मैंने यहां पर ट्रेड लिया लेकिन यह मिश्टेक नहीं बोल सकते क्योंकि मेरे सेट अप में क्या आता है जब जब भी सपोर्ट के असपास जो रिएड केंडल आती है उसे अ 1-1 भी नहीं लेता 1.1.5 नहीं तो फिर डारेक्ली 1-2 के प्लाइनिंग करता हूं तो यह सब कुछ ठीक है ओके तो मिश्टेक नमबर 1 रेंज में टीडिंग किया सेकंड सिप्यार देखो क्या बोल रहा है अपना सिप्यार यहां पे पिवोट से यहां पे राइट प्रिवेज हाई के उपर हमेशा बाइंग करना चाहिए लेकिन यह थोड़ा मिश्टेक हुआ मैं और 10-15 रुपीज के लिए वेट करता यह लेवल निकल जाता तो हाई चांसे से कि मेरा ट्रेड वर्क भी होता तो अभी यहां पे मैं कुछ ट्रेड नहीं करूंगा क्यूं क्यूंकि मैं मैंने जो प्लैन किया था उसके हिसाब से जो कुछ होना था हो गया अभी वैसे देखा जाए तो एक मिएट में आपके साथ डिटेल में डिसकस करता हूं लेकिन यह थोड़ा द्यान में रखो जब-जब मार्केट प्योट्स ट्रेंडिंग में होते तो आरवन के उपर प्र कि में यह करओंगा क्योंकि ट्रेंडिंग करूंगा तो ओर ट्रेंडिंग में चला जा सकता है लेकिन मैंने जो रूल फालो किया था क्वेंटी-वेंटी-वैट्र év Other का उसके इसाब से सभी है ट्रेड में दो गलती है हुई मैंने आपके साथ डिसकस किया मैं थोड़ा रेंज में चला गाए हिरो बनने के लिए लेकिन हिरो बनने के पिछे मेरा अपना जो आरवन होता है वो ब्रेक नहीं कर रहा है तो ऐसे टाइम कुछ नहीं कर सकते हैं मैं अभी इससे फाइट नहीं कर सकता देखा जाए तो मेरे पास अभी थर्टी फोटी थाउदन का रिस पेंडिंगी क्यों लाश्ट फ्राइडे का एक बीसेदार रुपे पेंडिं लेकिन ऐसे मार्केट में अगर ट्रेडिंग करूंगा तो हाई चांसे से बीस का चालिस हो सकता है निगेटिव की बात करो है पॉजिटिव की नहीं तो आज के लिए इतना ही देखो दुनिया का जो सबसे टॉप का ट्रेडर है उसका अपको पता है होगा 58% है तो उसके साम बढ़ाते हैं हीरो बनते हैं तो यह नहीं होना चाहिए लॉसेस भी हमें थोड़ा बहुत कुछ सिखाते हैं आज मुझे क्या सिखना मिला जब प्रेंडिंग में होते हैं तब तक R1 और S1 के बीच में हीरो मत बनो ठीक है यह में नेक्स टाइम फॉलो करूंगा जब नेरो अगर चैनल पर नए हो चैनल पर नहीं हो तो एक वीडियो देखके कुछ मतलब अलग अलग स्ट्रेजी मेरी ट्राय मत करना मैं प्योड और प्राइस सेक्षेन फॉलो करता हूं थोड़े पिसले 10-15 दिन के वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करो नहीं तो अ मेरा थोड़ा पड़ाने का तरीका अलग है स्टार्टिंग में आपको लॉसेस हो सकते हैं क्यों क्योंकि यह पूरा का पूरा साइकोलोजी बेस्ट है यहां पर मेथर्ड कुछ नहीं है जो कुछ है साइकोलोजी है तो थोड़ा आगे-पीछे हो सकता है तो इसलिए 10-15 वी देन जिए बाई